नमस्कार। पैसा इन्वेस्ट करते हो आप, कहीं पे भी पैसा इन्वेस्ट करो ना तो बस ये तीन बातें याद रख लेना। पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो तो अगर ये तीन बातें का अगर आपने गांठ बांध लेना तो आपका पैसा कहीं नहीं डूबेगा और आपका पैसा सिक्योर रहेगा। कहते हैं ना कि पैसा जब आप मनी को अर्न करते हो तो बड़ी मुश्किल से अर्न किया जाता है और खर्च चुटकियों में हो जाती है। और उसी पैसे को अगर पैसे को बढ़ाया जाए ना, उसी पैसे को वापस और पैसा बनाया जाए, वो भी बड़ी मुश्किल से बनता है। इन्वेस्ट तो हर कोई किया जा सकता है पैसे को, लेकिन उस पैसे का रिटर्न भी आपको मिलना चाहिए सही तरीके से और सही मायने में वो रिटर्न आपको मिलना चाहिए। बाकी तो आपके पास पैसा है, आप खूब मेहनत से पैसा कमा रहे हो और आपको इन्वेस्ट करना है तो आप बहुत हर जगह कहीं ना कहीं ना कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर लोगे, लेकिन सही जगह इन्वेस्ट करना, सही तरीके से इन्वेस्ट करना, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है आपकी लाइफ में। तो आपको कुछ नहीं करता, बस ये तीन बातें याद रखनी है आपको इन्वेस्टमेंट करते समय, इसके अलावा कुछ ध्यान मत रखना। ये तीन बातें अगर आपने याद रख ली ना तो आपका पैसा कभी डूबेगा नहीं और हमेशा बढ़ता रहेगा। नंबर वन, कहीं पे भी इन्वेस्ट करें तो रेगुलर इन्वेस्ट करें। जरूरी नहीं कि आपको दस हज़ार हर महीने करने के, पंद्रह हज़ार हर महीने, अपनी सैलरी के अकॉर्डिंग, अपनी इनकम के अकॉर्डिंग आप भले ही सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक नियम बना ले कि मेरे को इतना इन्वेस्ट करना है तो करना ही है। जो इंसान रेगुलर इन्वेस्ट करता है ना, वो हमेशा उसका पैसा ग्रो होता जाता है। कहते हैं ना कि consistency is the more important in your life. कहते हैं ना कि मेहनत से ज़्यादा निरंतरता रोल निभाती है। कोई इंसान एक दिन में बहुत सारी मेहनत कर लेता है और फिर मेहनत नहीं करता, और कोई इंसान रोज रोज रेगुलर थोड़ी थोड़ी मेहनत करता है। जो थोड़ी थोड़ी मेहनत करने वाला होता है ना, वो आगे बढ़ जाता है, और वो एक दिन सारी मेहनत करता है ना, वो आगे नहीं बढ़ता। तो आप कोई पैसा इन्वेस्ट करो तो सबसे पहले रूल्स बना ले, एक ऐसा रूल्स बना ले, मुझे रोज, मुझे पर मंथ इतना पैसा इन्वेस्ट करना है तो करना ही है। रेगुलर इन्वेस्टमेंट आपको बहुत बड़ी सक्सेस दिला सकता है आपकी लाइफ। सेकंड, इमोशंस पर काबू रखें। आपने कहीं इन्वेस्ट किया तो अपनी भावनाओं पर काबू रखना। बहुत से लोग क्या करते हैं, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं। शेयर मार्केट में जब इन्वेस्ट करते हैं तो कंपनी के शेयर ऊपर नीचे होते हैं तो बस उनके मन में क्या चलता रहता है, यार क्या यार रिटर्न मिलेगा कि नहीं मिलेगा, शेयर वापस अपनी भाव पर आएंगे कि नहीं आएंगे, तो उनके इमोशंस अंदर से गड़बड़ा जाते हैं। कहीं प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया तो प्रॉपर्टी में कभी मंदी आई तो बस मन में और क्या यार प्रॉपर्टी का भाव आएगा कि नहीं आएगा।
कहीं पे भी इन्वेस्ट करो आप, अपने इमोशंस पर काबू रखना, सोच समझ कर फैसला लेना। इमोशन तो क्या है, भावना तो क्या है, भावना तो कहीं भी कहीं भी तरफ भी बह जाती। तो इमोशंस में रहकर कभी कोई फैसला मत लेना। शेयर मार्केट में अप और डाउन चलते रहते हैं, प्रॉपर्टी पे भी अप डाउन चलते रहते हैं, म्यूचुअल फंड में भी अप डाउन चल रहे थे। आप किसी बिजनेस में भी अगर पैसा लगाओगे तो बिजनेस भी कभी तेज होगा कभी मंदा होगा। तो मंदी जब आए तब अपने इमोशंस पर काबू रखना। मंदी में अगर आपने इमोशंस पर काबू नहीं रखा, जब मंदी खत्म होगी फिर वो वापस लेवल पर ऊपर उठेंगे, लेकिन जब आप इमोशंस में अपने सारे शेयर निकाल दोगे तो फिर जब तेजी में आप क्या करोगे। तो इमोशंस पर अपने काबू रखना सबसे बड़ा ये नियम है। अगर आपने अपनी भावनाओं पर काबू नहीं रखा तो आपका इन्वेस्टमेंट कभी सफल नहीं होगा। थर्ड और मोस्ट इंपॉर्टेंट, सभी पैसे एक जगह इन्वेस्ट न करें। मान लो आपकी दस हज़ार की सेविंग है तो दस ही हज़ार एक जगह इन्वेस्ट नहीं करते कि दस ही हज़ार बस शेयर मार्केट में डालना है, शेयर में नहीं। कुछ पैसा शेयर मार्केट में डालिए, कुछ पैसा म्यूचुअल फंड में डालिए, कुछ बेस कुछ पैसा किसी अदर बिजनेस में डालिए, कुछ पैसा प्रॉपर्टी में डालिए, हर तरह से कुछ पैसा आप बैंक एफडी में डालिए। मतलब हर तरह से आपका पैसा डाइवर्सिफाई होना चाहिए आपका इन्वेस्टमेंट। मान लो कुछ चीज़ नहीं चली तो दूसरी चीज़ तो चलेगी। आपने सारे पैसे शेयर मार्केट में डाल दिए और हो सके हो सका पॉसिबल, मे भी पॉसिबल कि आपके वो शेयर नहीं चले और आपको नुकसान हो गया, तो फिर अगर आप थोड़ा थोड़ा सब जगह डालोगे तो अगर शेयर मार्केट में नुकसान हुआ तो प्रॉपर्टी में फ़ायदा हो गया, प्रॉपर्टी में नुकसान हुआ तो शेयर मार्केट में फ़ायदा हो गया, प्रॉपर्टी और शेयर मार्केट दोनों में नुकसान हुआ तो बैंक एफडी जो श्योरिटी रिटर्न है वो तो आपको मिलेगा। तो अपने पैसे को डाइवर्सिफाई कर करके सारा पैसा एक जगह नहीं लगाए। तो ये पैसा इन्वेस्ट करने के तीन रूल अपनी लाइफ में अपना देना, आपके पैसे कभी भी नुकसान में नहीं जाएंगे, हमेशा ग्रो करते रहेंगे।